डॉक्टर नरिंदर सिंकपूर्दी पुस्तक बुहे बारियां दा लेख है डर, पै, ते सैम मनुखी मान ते सोच ते जिनना डूंगा ते विशाल पर बाव डरदा हुंदे होर किसे पावनादा नहीं हुंदे इक विद्वान ने क्या कि मनुखी जीवन्च प्रेम, निराशा, नुकसान, आतो उपजन वले पावता हवादे चौंके हन जदके डर, पै, ते सैम, पुचाल दी न्याई हुंदे हन इवें बहादरोस व्यक्ती नू नहीं कहन दे, जिस्ट वदेरे शक्ती जा साहस होवे, सोगो बहादरों व्यक्ती हुंदे है, जिड़ अपने डर नू जित लवी बहादर तो बहादर व्यक्ती वी अचानक मौत दा सामना होणों ते डग मगा जान दे, पर एक सच्चा बहादर व्यक्ती अपने डग मगा एक कदम चट पट मुड़ टिका लगन दे अठारवी सदी दोरान मीर मनू दे जमाने वेच, सिक अमरत चाके बहादर नहीं सी बन दे, ओधों अमरत चाक दे बहादर सान स्रीर खानी दे खत्रे वाली स्थिती नू डर कें दे हैं, जो तो एक डर लगातार बढ़ियां रहे, ताय पै बाढ जान दे डर्दी स्थिती च व्यक्ती सुंगड जान दे, जदके पैदी हालत वेच, ओपनी कल्पना नालनी का खत्रे उसार दे पैदी स्थिती च विच्चरन वाला व्यक्ती अपने आपनू इकल्ला अन्बव कर दे, ते उन्हुं सब तो वदेरे डर रात नू लग दे जदू कोई व्यक्ती लगातार डर दी अवस्थाच वेचरदा रहे, ते जेडी कटना उन्हुं अपने नाल वापरन दा खत्रा हुए, पर उदूजया नल वापर जाये ता जए व्यक्ती दा डर उदे अच्चेत मंच पहुंच जान दे, ते उदा समुच्चा वरतारा डा डोल हो जान दे, अजया व्यक्ती सब पासे काल परे टांग नल वेख दे, हर किसम दा खड़ा को दा त्यान खेच दे, ते हर अजनभी विच्चों उन्हें अपना कातल दिखाई दे, अजया व्यक्ती किसे थां वदेरे चिर टिक के बैठ नहीं सक्दा, वो इकला हों तो ड कर दे, कुण्डियां, जंद्रें, प्रती, वदेरे सुचेत हो जान दे, अपने रिष्टेदाराण वेंज मिल ते, जिमी आखरी बार मिल रहे हो हो कि, अजया व्यक्ती दी सोच नूं अदरांग हो जान दे, वो अपने आपनू ना जिओं दे आंच गिंदै नमरे आंच, अजियाव यक्ति वो देरे कल्पनाशील होंदे, उने का स्थितियां उसारदा रंदे, मन्दी इस स्थितिनू सैम केंदी हैं, जिसनू दुख दा डर है, उनू डर दा दुख भी होएगा, दूजियानू ड्राउन वले आप भी डरे रंदे हैं, डर नाल उसरी होई चीज टा किरना न्यासरा पणते बेचैनी डर दे स्रोत होंदे हैं, जोदो अपणियां इसरकारा मतरियां होजान ताहीं आतवादी लेना होंद चाउन यहां, स्थिति किन्नीवी चिंता जनक हिंसकते गुंजलदार हो जाए, उन गलबात नाली सुलजेगी, अजोके संसार विच शा आतवादी खाड़कू लेरां उठ रही हैं, पामे आतंक वादी लेरां सफल ना होंद पर आतंक वाद तो पहले ती मगरोंदी स्थिति कोजी नहीं होंदे, अजोके संसार दा दुखांती हैं, कि जिन्नी तेजी नाल समस्यामा उपजरिया हैं, उन्नी तेजी नाल उनानों सुल जाया नहीं जारया, मनुखदियां इच्छामा ते बारी हालातां विच ताल मेल ना होंद कारण समस्यामा उपजरियां सुबावक होंद हैं, जे कोई समस्या समय सिरहाल ना कीती जाएं, ता एक गुंजलदार होके मुसिबत बन जान दी हैं, असलियत नहीं के राजनी ती गंदी होगी है, सो मोई है कि गंदे लोक राजनी तीच बढ़ाई हैं, सब तो वड़ी आतंक वादी शक्ती सरकार आप होंदी हैं, सरकारां वलो मिथ के साजशां करवाईयां जान दी हैं, अजई स्थिती च लोकां दी मना चे कठा होया गुसा, ते रो उनानू दोश्टां ते दुराचारियां नू साध्या नहीं जा सकता हैं, रामचिवित मानस ते सुन्दरकांच रामचंदर जी कहन दिहां कि बिना पैदे दोश्ट जन गाल नहीं कर दे, जदो सरकारां लोकां दे गुसे नू समझन दी थां, गुसे नू कुचलन लग बैन, तस थ ते ती ये साथ तक विगड़ जन्दी है कि कुझ भी ते कोई भी ये दे असर तो बाच नहीं सकता। रूपतार लेंदे हैं। सरकार ते लोकांच विश्वास्ती काटकारन हिंसा फैल दी है। डर्दी द्रिष्टी नल वेखियां चीजां सोनियां नहीं लाग दियां। डर्दी अवस्थाच चीकाई उपजुदियां वैनी वीजे जान्दे हैं। राग दे गीतने सिर्जे जान्दे। डर्दी होई व्यक्ती दे गुड़े आपस्ट पिड़ दे है। उन्हों ठंड वेच भी पसीना होंदे। उधे रौंग टे खड़े हो जान्दे है। तो दी अवाज गलेच फास्ट जान्दी है। अजिया व्यक्ती कदम अगे राखता है। जान्दा पिछे है। केंदे हन डर्दे होई बंदेनू कुझ भी तुंदला दिखाई नहीं देंदा। उँ हर चीज ते हर गलनू वदा चड़ागे वेख दे। जिया व्यक्ती हर थानू जेल समय दे। डर्दे होई व्यक्तीनू वेख के तरस होंदे। सरकार दा सब तो वड़ा फर्ज इंसाफ करना होंदे। जदों कोई सरकार इस फर्ज प्रती बेमुख हो जान दिया। ता मजलूम अपनी योगता ते समरता अनुसार आप इंसाफ करन लग पेंदे है। किसे विरुद्धीनू आप ही मार देना पुराणे समय विचले इंसाफ दी एक किसम सी। जदों कोई अंदोलन जल लेर बेमुखार हो जाए तो कुराही पैके अपनी शक्ती गवा बैठ दिये। अंदोलन कारियांच होर किसे वी तब के दे मुकाबले संजम, संग, कोच ते जबदी लोड वदेरे हों दिये। संसार दाइते हास गवा है कि कोई लेर कुछली ओदों जान दिये जो तो बे असूली हो जाए। जिन्हें चरता कंदोलन कारिय असूल दी लड़ाई लड़े होन, उस सफलता दी आस कर सकते होन। यह निस चनल नहीं कैंगा सकता कि पहला लेर कमजोर हों दिये। असूल दी सरहाद हुते लड़रे मुठी पर लोगाणू मारया था जा सकता है। परुना दे दिलान दियां तो डुंगानांच वसे, अज़ादी दे सुपने दे संकलप नू कुछ लेया नहीं जा सकता। इसे लिए क्या जानदा है कि किसे जागे हुए संकलप नू कुछ लन लई, फोजां पे जणियां व्यर्थ हों दिया। जिवे एक शिकारी नू पंची प्रापत नहीं हुंदा, पंची दा स्रीरी प्रापत हुंदा, इमें पुलिस याँ फोज नू लाशी मिल दिया, संग्रामीयें दी रूख किदरी होर जावस दिया। अत्वद दी लेरां दी अध्धिन तो पता लगदा, के ना दी आस्त उमर लगपग सत्वरें दे। संकट हुंदी है। जे लेर असूल उते खड़ी होई हुवे, तव अपने निशाने दी पूर्ती तक बल्वान रहेगी। पर जे लोकां दा अंदोलन कार्यांते असूलांच विश्वास होई तो किसे पुलेखे दा शिकार नहीं हुंदे। डर पैती सैम अतवदी अतंकवदी जे गुरिला युद नीती दे पैंतडे है। पर इपैंतडे उसे अनुपात्च सफल होँगे। जे सानुपात वेचे अनुशासंच रह के वर्ते जानगे। पर बहुते लम्मे अर्से तक इना दी वर्तों करदे रहनाल। लुकान दे मान जान बुझ जान दे हन। Hur दिल सोंगर जान दे हन। ते दिमाग सुन हो जानदे हन। जे लोकादे मनाज किसे अंदोलन जाँ, जदो जैद प्रती उत्षाई न रहे, तक केवल डर, पै ते सैमनाल, किसे चंगी ते हंडन सार प्राप्ती ती आस करनी व्यर्थ साबत हुदी है।